So welcome to वाले ऑप्शन और आज की वीडियो में बात करेंगे हम लोग hbti kanpur के बारे में, जो कि यूपी का टॉप कॉलेज में आता है। इसको पहले हम लोग hbti kanpur के नाम से आने आते हैं और इसके 100 साल हो गए। 1921 में कॉलेज बना था और अब ये 2021 हो गया तो 100 साल कंप्लीट कर ले कॉलेज ने। और ये यूपी का बहुत ही ज़्यादा अच्छा कॉलेज है, इवन इंडिया में टॉप कॉलेज में इसका नाम आता है hbti kanpur के। यार ब्रांड वैल्यू काफ़ी बड़ी है, ठीक है। hbti kanpur को हर कोई जानता है। इवन मेरी कंपनी में जहाँ मैं जॉब कर रहा हूँ वहाँ पे भी टायर वन में hbtu kanpur में जाते हैं ये लोग, वहाँ से बच्चों को लेते हैं, पीसी चंडीगढ़ से लेते हैं और मेरे college triple I T Delhi D T वगैरह वहीं के बंदों को बस एक रिक्रूट करते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा कॉलेज है hbtu kanpur। तो यार इसकी हम बात करते हैं एडमिशन प्रोसेस की। तो इसका एडमिशन ना आप जेई मेंस के थ्रू होता है, जेई मेंस की रैंक पे बेसिस पे लेता है। पहले हमारा वही यूपीटीयू का प्रोसेस था, मगर अभी हमारा जेई मेंस के थ्रू होता है इसका पूरा। तो जेई मेंस की रैंक के बेसिस पे आपको इसमें एडमिशन मिलेगा। तो hbtu kanpur का एडमिशन कैसे होता है हमारा, इसकी अंदर आपकी जेई मेंस की जो भी रैंक आई है ना, तो इसकी काउंसलिंग प्रोसेस स्टार्ट हो गई है। तो इसका शेड्यूल आ गया, तो शेड्यूल आया है, मैं आपको डेट बताऊंगा इस वीडियो में फिलहाल। फिर आपकी डिटेल में काउंसलिंग वीडियो की बनेगी, काउंसलिंग प्रोसेस क्या होता है इसका, बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है बाकी कॉलेज से थोड़ा सा अलग काउंसलिंग प्रोसेस का, क्योंकि इसमें ना आपके चालीस से पचास हज़ार रुपये फंस सकते हैं इसके काउंसलिंग प्रोसेस में, अगर आपने सही टाइम पर विड्रॉ नहीं किया तो। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको hbtu की शेड्यूल बताऊंगा, बाकी आपकी काउंसलिंग प्रोसेस कल आ जाएगी इसके ऊपर वीडियो, इसमें डिटेल में हम लोग काउंसलिंग प्रोसेस के बारे में बात करेंगे। तो अभी हम लोग hbti के बारे में बात करते हैं। तो हल्की सी मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ hbti है क्या। hbti की आपका प्लेसमेंट स्टैटिस्टिक्स की बात करें तो 7.5 या 7.3 लाख के, 7.5 के लाख के बीच का इसका प्लेसमेंट ज़्यादा है। हाईएस्ट पैकेज का 43.5 लाख का हाईएस्ट पैकेज है। बहुत ही अच्छा कॉलेज है, इसकी कोर ब्रांचेस भी काफ़ी अच्छी है इस कॉलेज के अंदर। तो आपको कोई भी ब्रांच मिल रही है तो इसमें आप आराम से ले सकते हो। hbti kanpur ऐसा कॉलेज है और ब्रांड वैल्यू आपको काफ़ी अच्छी मिलेगी। अगर रैंकिंग की बात की जाए कट ऑफ की, आप रफली मान सकते हो ई डब्ल्यू एस हो तो 2 लाख तक आपको मिल जाएगा, जनरल हो तो 1.5 लाख पौने दो लाख तक आपको इसलिए इसके अंदर मिल जाएगा आखिरी राउंड तक इसके अंदर कॉलेज के अंदर। और बाकी एस सी एस टी की तो काफ़ी ज़्यादा जाती है, 3 लाख के राउंड हो जाती है, उससे उससे ऊपर चल जाती है। तो हम लोग काउंसलिंग शेड्यूल के बारे में बात करते थे। काउंसलिंग शेड्यूल ये रहा हमारा। तो ये रजिस्ट्रेशन, हमारी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होने वाली है ट्वेंटी थर्ड सितंबर से। अच्छा, जिसने आईपीयू की वीडियो नहीं देखा आईपीयू की वीडियो देख सकता है। देखो कल ही ये आ गया था, मगर मैंने आईपीयू की वीडियो निकाली थी क्योंकि आईपीयू में ना तुम्हारा सीएस वगैरह मिलने के चांस वहाँ पे ऑल ओवर इंडिया, अगर तुम यूपी के भी हो तो भी तुम्हें 1.5 से 2 लाख में आराम से तुम्हें मिल जाएगा, किसी भी स्टेट के बंदे को मिल जाएगा उधर सीएस आईटी 1.5 लाख तक मिल जाएगा। तो इसलिए आईपीयू का वीडियो बनाया था और उसकी फ़ीस भी काफ़ी कम होती है। आईपीयू की जो कॉलेज की फ़ीस होती है ना वो 1 से सवा लाख होती है। तो अगर वीडियो नहीं देखा तो जाके देख लेना वो वीडियो। उसकी लास्ट डेट 23 है, मतलब जब तक इसकी स्टार्ट होगी रजिस्ट्रेशन उसका आखिरी दिन होगा उस दिन, तो वो देख लेना वीडियो। काफ़ी ईजिली आपको उसमें कॉलेज मिल सकता है, C S I T E C तो ईजिली तक मिल जाएगी आपको 3.5 लाख जनरल वालों को, ठीक है। तो वहाँ पे आके आप अप्लाई कर सकते हो, कॉलेज काफ़ी अच्छे है। बाकी अब इस hbti की बात करें तो इसका रजिस्ट्रेशन और ऑनलाइन पेमेंट जो प्रोसेस होगा वो 23 से 5 अक्टूबर के बीच के होगा, ठीक है। तो ऑलमोस्ट आपको 2 वीक का टाइम मिला है इसके अंदर।
फिर उसके बाद क्या है कि आपको उसी समय आपको चॉइस फिलिंग पूछा जाएगा और चॉइस लॉकिंग होगा, मतलब जो भी आपको चॉइस चाहिए तो चॉइस लॉकिंग आपकी होगी, उसके अंदर आपको अपने प्रेफरेंस लिखने होगा। अगर मान के चलो आपको सीएससी लेना है तो सीएससी आपका फर्स्ट प्रायोरिटी, तो फर्स्ट आपने डाल दिया सीएससी, फिर सेकंड आपको कोई दूसरी ब्रांच चाहिए तो आपने वो डाल दिया, थर्ड में आपको ईसी चाहिए तो ईसी डाल दिया, फोर्थ में आपको इलेक्ट्रिकल चाहिए तो इलेक्ट्रिकल डाल दिया, तो आपको ऐसे प्रेफरेंस फिल किए जाएंगे। तो इसके अंदर आपकी चॉइस फिलिंग ऐसी होती है प्रेफरेंस। फिर आपकी फर्स्ट राउंड की जो काउंसलिंग होगी उसके अंदर अलॉटमेंट जो है हमारा सीट अलॉटमेंट वो छः अक्टूबर का है। फिर इसके बाद आपको जो रिजल्ट आएगा वो सात अक्टूबर को आपको पता चल जाएगा। फिर आपको इसके अंदर या तो सीट एक्सेप्ट करनी होगी एट से बारह के बीच में, मतलब चार से पाँच दिन का टाइम आपको पूरे पाँच दिन का टाइम मिला होगा कि आप या तो उसकी सीट एक्सेप्ट कर सकते हो। उसी के अंदर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा कि हाँ तुमने डॉक्यूमेंट जो भी इसकी एलिजिबिलिटी थी सिक्सटी परसेंट एलिजिबिलिटी क्लास ट्वेल्थ की वो फिल कर लोगे तो उसकी बाकी जो बैलेंस फ़ी है इसके अंदर ना आपको फ़ी भी पेमेंट करनी होगी कॉलेज के। हर राउंड के अंदर आपको बीस हज़ार पेमेंट करनी पड़ती है और विड्रॉ करते समय भी आपके पैसे कटते हैं फाइव थाउजेंड के अराउंड। तो वही है कि अगर आप फर्स्ट राउंड के अंदर विड्रॉ करवा रहे हो तो आपके कम कटेंगे, सेकंड में ज़्यादा, थर्ड में ज़्यादा, ठीक है। तो हर राउंड के साथ इसके आपके विड्रॉल के लास्ट तक आते आते फोर्टी फाइव फिफ्टी के तक आपके पैसे फंस सकते हैं अगर आपने विड्रॉ करवाया तब तो आपको वो डिडक्ट हो गए मिलेगा, ठीक है। पैसे डिडक्ट हो गए मिलेगा, मतलब वो कॉलेज की फ़ीस एक लाख थर्टी फाइव थाउजेंड है हमारी और ढाई हज़ार की इसकी रजिस्ट्रेशन फ़ी है, वो तो आपकी वो ढाई हज़ार वाली है, टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड वाली आपने एक बार पेमेंट कर दी, वो इसकी प्रोसेस की फ़ी, ठीक है, आपको मिलेगा। मगर तीस हज़ार देना होगा जो आपको फ़ीस के अंदर इंक्लूड होता रहेगा कि अगर आपने बीस हज़ार दिया फर्स्ट राउंड के बाद आपको वन लाख फिफ्टीन थाउजेंड देना होगा कॉलेज के अंदर, फिर उसके नेक्स्ट राउंड में आपको नाइन्टी फाइव थाउजेंड देना होगा। ऐसा प्रोसेस चलता है इसका पूरा, ठीक है। बाकी इसके अंदर आप विड्रॉ करवाओगे तो उसकी भी पैसे डिडक्ट होते हैं, इसलिए आप वो विड्रॉल से बचना चाहते हो कि आपके पैसे कटे ना, आपके चालीस हज़ार पैंतालीस हज़ार बच्चा यहाँ पे फंसे ना, तो आप हमसे Paid Counselling भी करवा सकते हो। इस पर इलेवन हंड्रेड की आपकी काउंसलिंग प्रोसेस होगी जिसमें आपको मेंटर मिलेगा जो HBTU kanpur के स्टूडेंट है, जो तुम्हें गाइड करेगी, जो पूरा काउंसलिंग प्रोसेस तुम्हें बताएगी कैसे क्या होता है। तुम उससे डाउट पूछ सकते हो पर्सनली कभी भी, तो उसका नंबर तुम्हें मिल जाएगा, तुम उससे बात कर सकते हो। ऊपर से हम लोग तुम्हें गाइड कर देंगे काउंसलिंग प्रोसेस क्या होता है। पहला तो तुम्हारा हम गाइड करेंगे, फिर तुम्हें एक मेंटर भी मिलेगा जो तुम्हारे डाउट्स क्लियर करेगा, वो सब इलेवन हंड्रेड के अंदर है। साथ ही साथ हम आपको चॉइस प्रेफरेंस भी देंगे कैसे आपको शेड्यूल अपने को अपना चॉइस कैसे फिल करना है। स्टार्टिंग की ब्रांच तो आपको पता है, मगर लोअर ब्रांच का आइडिया नहीं होता बच्चों को, तो लोअर ब्रांच भी हम लिख के देंगे कि कैसे आपको फिल करना है चॉइस प्रेफरेंस, तो वो चीज़ें मिलेगी। साथ ही साथ यार आप UPTU की काउंसलिंग भी करवा सकते हो चाहे तो। UPTU की जो काउंसलिंग है वो सेवन फिफ्टी है ट्वेंटी सितंबर तक, इसके बाद टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड की हो जाएगी। तो अभी आपने UPTU के साथ साथ अगर HBTU kanpur का भी करवाया तो इलेवन हंड्रेड की और ये seven one thousand seven fifty की है, तो टोटल आपका जो हो रहा था वो टू थाउजेंड एट फिफ्टी का, मगर अभी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड के अंदर दोनों की फ़ीस आप पे कर सकते हो एक साथ। तो आपका UPTU के लिए भी और HBTU kanpur दोनों के लिए आप एलिजिबल हो जाओगे उसके अंदर, तो उसके अंदर अप्लाई कर सकते हो, पहली चीज़। बाकी आपको यूपी आपको HBTU का करना है तो इलेवन हंड्रेड का आपको लिंक मिल जाएगा। बाकी और भी काउंसलिंग आप उसमें भी अप्लाई कर सकते हो, जोसा के अंदर, बाकी सब राउंड के अंदर किसी में भी आप अप्लाई कर सकते हो। तो ये सारी हमें काउंसलिंग की डिटेल्स दे रखी है, आप इसमें जाके अप्लाई कर सकते हो। प्राइसिंग वगैरह सबको दे रखा है आपको, ऑफिशियल हमारी collegeoption.in वेबसाइट में मिल जाएगा, तो वहाँ पे आप जाके प्राइसिंग पे कर सकते हो। अब बात करते हैं कि इसके बाद क्या होता है यार, जब आपकी फर्स्ट राउंड हो गई उसके बाद आपका ना आपने फ़ीस जमा कर दिया, तो इसके अंदर तीन ऑप्शन होते हैं, फ्लोट, फ्रीज एंड विड्रॉ का। तो फ्लोट में क्या होता है कि आप आगे राउंड में जाना चाहते हो तो फ्लोट करोगे, फ्रीज मतलब आपको वो राउंड में आपको सीट चाहिए तो वो आपका फ्रीज हो जाएगा। और विड्रॉल में मतलब आपने एडमिशन ले लिया तो विड्रॉल की डेट है वो थर्टीन अक्टूबर की है। वैकेंसी फिर आपको दिखाई जाएगी फर्स्ट राउंड की कितनी सीट बची है, फोर्टीन अक्टूबर को आएगा। फिर चॉइस प्रेफरेंस आपको फिफ्टीन को मिलेगा कि वापस से चॉइस प्रेफरेंस वगैरह चेंज करना चाहते हो तो चेंज कर सकते हो। उसके बाद फिर आपको सेकंड राउंड की चॉइस प्रेफरेंस आपकी काउंसलिंग होगा, उसका अलॉटमेंट सिक्सटीन अक्टूबर को होगा और रिजल्ट आपको सेवनटीन का आ जाएगा। फिर आपको वापस वही सेम प्रोसेस चलेगा जो फर्स्ट राउंड में था। आपको सीट मतलब जो आपको अगर लेना है सीट, अगर फ्रीज़ कर रहे हो तो आपको पूरी पेमेंट करनी होगी कॉलेज की फ़ीस की, ठीक है, ये पूरी पेमेंट करनी होगी, वरना आप इसमें फ्लोट कर सकते हो तो उसके लिए भी आपको बीस हज़ार रुपये देना होगा। अगर आप नेक्स्ट राउंड में आना है तो फिर से बीस हज़ार रुपये देना होगा। फिर विड्रॉल होगा इसके अंदर, अगर आपको फिर विड्रॉल के लिए एक डेट दी जाएगी, आप विड्रॉल करवा सकते हो। फिर आपको वापस में वैकेंसी दिखाई जाएगी ट्वेंटी थ्री को, फिर वैकेंसी कितनी सीट बच गई है अभी, फिर से आपकी काउंसलिंग, फिर आपको चॉइस प्रेफरेंस में अगर कुछ चेंजेस करने, मान के लो आपने छः ब्रांचेस भरे और ब्रांचेस आपको फिल करना चाहते हो लोअर ब्रांच, तो आप फिल कर सकते हो। फिर आपकी थर्ड राउंड होगी, थर्ड राउंड की ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर की डेट है। फिर आपका रिजल्ट ट्वेंटी सिक्स को आएगा। फिर आप इसके अंदर फीस वगैरह पेमेंट वगैरह वापस फिर से आपको बीस हज़ार रुपये देना होगा अगर नेक्स्ट राउंड में जाना है तो। इस पूरा प्रोसेस यार, तो इसके अंदर आपको बीस हज़ार रुपये इसकी फिर देनी होगी। और फिर विड्रॉल वगैरह का भी थर्टी अक्टूबर को है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इसका मतलब हौच पौच सा इसका थोड़ा बना रखा है इन्होंने। बाकी काउंसलिंग की तरह नहीं है कि एक बार आपको पेमेंट करनी होती है, इसमें बार बार आपको पेमेंट करनी पड़ती है। तो यहाँ पे H H P T I Kanpur या HBTU kanpur जो भी बोल लो, इसके अंदर बच्चे फंस जाते हैं यहाँ पे। तो चालीस हज़ार पचास हज़ार बच्चे ऐसे फंसा देते हैं, तो ये चीज़ आपकी नहीं होगी इसके अंदर, ठीक है। फिर आपकी इसमें ये काउंसलिंग प्रोसेस का मैं अलग से एक वीडियो लेकर जाऊँगा, मैं ढंग से काउंसलिंग प्रोसेस में मैंने बस शेड्यूल बता रहा हूँ आपको, शेड्यूल क्या है आपकी काउंसलिंग कब तक चलेगी। बाकी काउंसलिंग प्रोसेस का वीडियो कल आएगा, कल आपको डिटेल में उसमें पता चलेगा। उसके बाद आपकी फिजिकल वेरिफिकेशन होगा, तो आपको रजिस्ट्रेशन जो आपको फर्स्ट सेमेस्टर का होगा उसकी डेट वगैरह आएगी। फिर इंटरनल स्लाइडिंग होता है एक और आपको मौका मिलता है कि आपको मान के चलो कि आपकी लोअर ब्रांच मिल गई, ठीक है, ऑयल वाली ब्रांच मिल गई, आप चाहते हो कि कोई अच्छी और उससे अच्छी ब्रांच मिले, तो आपको इंटरनल स्लाइडिंग में एक और मौका दिया जाएगा जिसमें आप अपनी स्लाइडिंग से ऊपर पहुंच सकते हो राउंड में, ठीक है। और इसके साथ साथ एडिशनल राउंड का भी अलग से स्पॉट राउंड का जो होगा उसकी डिटेल भी बाद में आ जाएगी। अगर सीट बचती है तो उसका स्पॉट राउंड अलग से होगा। बाकी अगर आपको वीडियो है काउंसलिंग के रिगार्डिंग कोई भी डाउट हो तो चाहे तो आप हमारा Paid Counselling ले सकते हो। इलेवन हंड्रेड की Paid Counselling होगी इसकी, one H P T U plus इसकी करोगे तो अभी आपकी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड है, बाद में इसकी प्राइस इंक्रीज़ हो गई थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड के अराउंड हो जाएगी प्राइस अगर कुछ टाइम बाद लेते हो। H P T I single आपका इलेवन हंड्रेड का है, यू पी टी यू के साथ लोगे तो फिर आपको टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड का पड़ेगा और बाद में भी ले सकते हो आप। मगर ट्वेंटी सितंबर तक आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, उसके बाद लोगे तो भी आपको इसके अंदर इलेवन हंड्रेड का ही रहेगा। HBTU counselling की प्राइस में चेंजेस नहीं आएंगे, बाकी UPTU की काउंसलिंग की प्राइस में चेंज हो सकता है। तो यार ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा देना। थैंक यू दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए, अपने दोस्तों में शेयर करो और।